हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइव एड 24 गंटे में पहली बार कोरोना के नए केस 6,000 से ज़ादा बढ़े कुल मरीजों की तादाद 1,18,000 से ज़ादा दिली में कोरोना फैलनी की रफ़तार तेज़ वी 24 गंटे में रिकॉर्ड 669 मरीज, कुल मरीज 12,000 के पार प्रधान मंत्री मोदी ने तुफान प्रभावित पश्च्व मंगाल को 1,000 करोड की मदद का एलान किया मृतकों के परिवार को 2,000 और घायलों को 50,000 का मुअफजा इससे पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बश्च्व मंगाल में उम्फ़न तुफान से हुए नुक्सान का जाईजा लिया और मुख्यमंत्री मम्ता बानर जी के साथ समीक्षबा थकी रिजर्व बैंक ने दी राहत की एक और किस्ट रिपो रेट शून ने दशमलब 4 पी सदी घटा कर 4 पी सदी किया कर्ज सस्ता होगा महंगाई कम होने की उमीड लॉक्डाउन ने तोड़ी अर्थ विवस्था की कमर रिजर्व बैंक पे पहली बार कहा साल 2020-21 में नेगेटिव रहेगी देश की आर्थिक विकास दर महराशी उधर सरकार के खलाफ पढ़नमीस की अगुवाई में वीजेपी का काले मास्क पहन के प्रदर्शन मजदूरों और किसानों को 50,000 करोर के पाकेज की मार्थ प्रवासियों की पलायन अर्थवेवस्था की हालत पर आज कॉंग्रस अध्यक्ष सुनिया गांधी विपक्ष के नेताओं के साथ बैठक करेंगी बैठक में 20 से जादा राज़ितिक दल नज़र आने वाले हैं बैठक में BSP समाजवादी पार्टी और आमादी पार्टी शामिल नहीं होगी राहुल गांधी बैठक में होंगे शामिल इंडिको एरलाइन्स ने 51 शहरों के लिए शुरू की बुके दोपहे साड़े बारबजे से एर इंडिया के टिकेट भी बुक होंगे यूपी के सीम योगी को हेलप लाइन 112 पर अग्यात शक्स ने भी जान से मानने की धम की लखनों की गोंती नगर ठाने में केस तर्च मारूती सुजुकी ने दिया ग्राहकों को अफर अभी कार लो और दो महिने बाद किष्ट दो कंपनी 90 फीसेदी तक फाइनांसिंग को तयार उत्तर प्रदेश रोडवेज ने राजस्थान सरकार का 36 रुपे का बिल चुका दिया है ये बिल राजस्थान सरकार ने कोटा में फसे यूपी के चात्रों को वापस ले जाने के लिए यूपी रोडवेज को थमाया था ये बिल उस वक्त का है जब कोटा से यूपी के बच्चे आगरा और जहांसी आये थे राजस्थान के परिवहन मंत्री प्रताप सेंग खाचरिया वास्ते यूपी के सीम और डेप्यूटी सीम के खलाफ मुकदमा दर्ज कने की मांग की है प्रताप सेंग के मताबिक मदद की पेशकर्श को ठुकरा कर यूपी सरकार ने आपराधिक काम किया है इसलिए यूपी के सीम और डेप्यूटी सीम पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए यूपी से बस के लिए 36 लाग का बिल लेने पर बीएसपी प्रमुक ने कॉंग्रस को भेरा मायवती ने ट्वीट कर कहा ये कंगाली और अमान वियरता को प्रदर्शित करता है दो पडुसी राजों के बीच ऐसी घिनोनी राजनीती अती दुखत पूरे की केमिकल फाक्टरी में भीशन आग, दमकल की आधा दर्जन गाड़ियां आग बुझाने में जुटी मुकेश अमबानी की कंपनी रुलाइंस जीओ में अमेरिका की कंपनी केके आर ने 11,000 करोर से जादा का निवेश किया अब तक 78,000 करोर की हिस्सेदारी बेच चुकी है रुलाइंस जीओ आज रमजान का आखरी जुम्मा, लखनों में सोचल डिस्टेंसिंग के साथ पढ़ी गई अलविदा नमाज बिहार में प्रवासियों की वज़े से तेजी से बढ़ रहे हैं कोरोना के केस कल 211 लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई, इनमें सर 200 प्रवासी जमु कश्मीर के कुलगाम में 21 पुलिस कर्मी कोरोना पॉजिटिव पाई गए है कश्मीर घादी में अब तक करीब 80 पुलिस कर्मी का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है जमु कश्मीर में अब तक 1390 कोरोना केस की पुष्टी हो चुकी है दिल्ली पुलिस में लगातार कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है दिल्ली पुलिस के अब तक 210 जवान कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं इसमें से 103 जवान इलाज के बाद ठीक भी हो गए हैं तो वहीं दूसरी तरफ 107 पुलिस कर्मियों का इलाज अभी चल रहा है यूपी में नॉइड और गाजयबाद के शहरी इलाकों को रेड जोन घोशित कर दिया गया है यूपी के स्वास्त सचव अमित मोहन प्रसाद ने नए निर्देश जारी कर दिये हैं आगरा मेरत और कार्बूर के शहरी इलाकों को भी रेड जोन में रखा गया है जो जनपर्द रेड जोन या ग्रीन जोन में नहीं है उन्हें औरंग जोन में माना जाएगा प्रवास्यो की वापसी से यूपी के कई जिलों में बढ़ा खत्रा 12 बंकी जिला ग्रीन से रेड जोन में तब दील के बाद खुले बाजारों को बंद कर आए गया जार्खन में कोरोना के कुल 308 मामले हो गए है जार्खन के बुकारों में सामने आए कोरोना के पांच नए केस ओडीशा में गाउवालों के विरोध से परिश्वाने कैंसर मरीज की कॉरिंटीन सेंटर में मौत हो गई ओड़ीशा की गजपति के कासीनगर में रहने वाले क्रिशना कैंसर के मरीज थे कृष्णा आंधरप्रदेश के गुदावरी में रह रहे अपने बेटे के पास नहीं जा सके क्योंकि वहाँ स्थानी लोगों ने विरोध किया वापस लोटने पर कासी नगर के गाउवालों के विरोध के चलते कृष्णा को कॉरिंटीन सेंटर में रहना पड़ा इसी कृरिंटीन सेंटर में उनकी मौत हो गई एश्या के सबसे बड़े स्लम इलाके धारवी में CISF के जवानों की तैनाती की गई है सरकार ने कोरोना संक्रमन को रोकने के लिए मुंबई में 9 जोन मनाये हैं मताया जा रहा है कि धारवी के तरज पर सभी जोन्स में CISF के जवानों की तैनाती की जाएगी मुंबई में कोरोना संक्रमन मरीजों का आगड़ा 40,000 के करीब पहुँच क्या है महराष्ट में आज से लोकडाउं की नई गाईलाइन्स लागो महराष्ट को रेड और नॉन रेड जोन में बाता गया नॉन रेड जोन में खुली दुकाने मुंबई में होगी शराब की होम डिलिवरी बिहार के सेम नितीश कुमार कॉर्णटीन सेंटर में मौझूद प्रवासियों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये सीधी बात करेंगे दस दिलों में हर दो कॉरिंटीन सेंटर में नितीश बात करेंगे उनको मिल रही सुवधाओं का जायजा लेंगे देश भर में आज से काउंटर रेल टिकेट की बुकिंग शुरू एक लाग सातर हजार कॉमन सर्विस सेंटरों पर टिकेट बुकिंग सुवधा बहाल की जाएगी रेल मंत वाले अगले दो-तीन दिनों में रेलवे स्टेशन पर भी काउंटर टिकेट की बुकिंग शुरू करने की तयारी में है मुंबई में रेलवे स्टेशन के टिकेट आरक्षन केंदर पर एक जून से चलने वाली टिकेटों की बुकिंग शुरू हो गई ज्यूकि जादतर टिकेटों की ओनलाइन बुकिंग हो चुकी है इसले काउंटर पर बहुत कम लोग नजर आए रेलवे रिजरवेशन काउंटर खुलने के बाद लोगों की लंबी कतार दिले के पहार गंज रिजरवेशन काउंटर पर लोग सामाजिक दूरी बनाकर लगे कतार में मीरट में भी रेलवे रिजरवेशन काउंटर खुले लोगों की लंबी कतार लगी पटना में रेलवे टिकेट खरीदने के लिए कतार में जुटे लोग, लोगडम के दोरान रेल सेवा ठप है, लेकिन आगे के लिए होने लगे है टिकेट बुक कोरोनकाल में बड़ी लापरवाही, चंडीगर से दो ट्रकों में लोग पटना बाइपास के पास उतरे, रास्ते में स्ट्रीनिंग नहीं, पुलिस प्रशासन ने नाम पता तक नहीं पूछा बैंगलोर में करनाटक राज्य के अंदर ही अंदर चलने वाली ट्रेने शुरू, बैंगलोर से बिलगाम के लिए ट्रेन को हरी जंडी दूसरों राज्यों से यूपी पहुचे, साथ लाग प्रवासी, डेप्यूटी सीम केशव मौरया ने कहा, चुनौटी से ने पटने को तयार, राज्यों में रोज साथ हजार टेस्ट, पचछत्तर हजार बैट तयार आग्रा लक्रों एक्स्प्रेस वे पर चलते ये प्रवासी अपने परिवारों के साथ पलायन करने के लिए मजबूर है, राजिस्थान से बिहार के कटे हार जाने के लिए एक परिवार, छोटे बच्चों और सामान को ठेले पर लाद कर निकल पड़ा है, कनोज में स्थान में नाग्रिकों को लाया गया है, जो पंजाब की अलग-अलग शेहरों से हैं, इन नाग्रिकों को अभी कॉरंटीन सेंटर में रखा जाएगा और मेडिकल जांच कराई जाएगी प्रवासी मजदूरों की घरवापसी के लिए दिल्ली से स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है, यूपी और बिहर के लिए 11-11 ट्रेन चलाने का अईलान किया गया है, पहली बारी में 2800 लोगों को घर भेज़ा जाएगा यूपी के मतुरा से देर रात एक स्पेशल ट्रेन हावरा के लिए रवाना हुई, ट्रेन से पश्च मंगाल के 1700 प्रवासीओं को ले जाया गया, स्टेशन पर तालियों के साथ प्रवासीओं को विदा किया गया करनाटक में आज से दो स्पेशल ट्रेने चलेंगी ये ट्रेने बैंगलूरू से मिसूर और बैंगलूरू से बेलगावी के बीच चलेंगी रेलवे बोर्ड की मंजूरी मिलने के बाद करनाटक सरकार ने इन्हें चलाने का फैसलर किया है इनमें सफर के लिए ओनलाइन चिकेट बुग करना होगा लोगडाउन के दौरान ये पहला मौका होगा जब ट्रेनों को इंटल स्टेट चलाया जाएगा देश भर में घरेलू उडान शुरू होने की तारीख 25 मई से पहले ही होने लगे अएरपोर्ट तयार खुबनेश्वर से आई तयारी की तस्वीरे कुरोना लोगडाउन की वज़े से कैनड़ा में फसे भारतियों को लाने गई वंदे भारत उडान लोटी दिली और अम्रित सरके यात्वी अलाबाद हाई कोट ने यूपी की अदालतों के लिए नई गाइडलाइन जारी की है नई गाइडलाइन आज से लागू हो गई है इस गाइडलाइन की मताबिक ग्रीन और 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 इंज जोन में अदालतों में कामकाच शुरू रेड जोन में आने वाली अदालतें बंद रहेंगी और सिर्फ बेहत जरूरी मामले ही निप्टाए चाहेंगे आग्रा में बच्चे के साथ सूट की स्खीचती महिला के परवार को अखिलेश रादव ने किया एक लाकी मदद का एलान कोरुना संकट में पलायन के दर्द का प्रतीक बनी ये तस्वीर UP के कोशामी में पत्मी पर प्रेमी के साथ मिलकर पती की हत्याकारों पुलिस ने कॉल डीटेल के आधार पर खुलासा किया महिला ने अपनी कर्तूद छिपाने के लिए पहले किसी और पर आरोप लगा दिया था यूपी के बरेली में इपास बनाने के नाम पर कलेक्टरेट आफिस में पैसे एठे जा रही है कलेक्टरेट कर्मचारी का पैसे मांगते हुए आडियो वाइरल होने पर मामले पर से परदा उठा है आडियो क्लिप में इपास बनाने के लिए एक शक्त से धाई हजार रुपे मांगी गए हैं आडियो क्लिप वाइरल होने के बाद आरोपी कर्मचारी को निलम्मित कर उसके खलाफ एफायार दज की गई है यूपे के गाज़ेपूर के विद्यापारा गाउं में मन्रेगा के लिए बुजर्ग मजदूर भी आवेदन कर रहे हैं लोगडाउन में कमाई का कोई जर्या ना होने के विज़े से 70 साल तक के बुजर्ग भी मजदूरी के लिए मजबूर हैं मन्रेगा योजना के तहर्ट काम करने के लिए 18-60 साल की उम्र तै की गई है यूपिक गौंडा में बेटी के घर गए बुजर्ग पिता की पीट पीट कर हद्या कर दी गई घटना करनेल गंच खोदवाली शेत्रों के कमालपूर गाउं की है पिता नूर मुहमद अपने बेटे के साथ बेटी के घर उसे इदी देनी गए थे पैसो के ववाद में बेटी के सिसुराल वालों ने नूर मुहमद पर लाठी डंडों से हमला कर दिया यूपिक के भधोही जिले के चकडाही गाउं में मामुली कहासुनी में दो पक्षों के बीच जम कर मार बीच हुई कानपूर में एक सिपाही पर लड़की के साथ बलातकार का आरोफ लगा है लड़की ने जहासी में दानात अमित नाम के सिपाही पर आरोफ लगाया है पुलिस ने मुकर्दना दर्च कर सिपाही को गिरफतार कर लिया उत्तर भारत की महिलाओं में देखी सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर जाक रुखता कानपूर और पटना में समाजिक दूरी बनाकर वट सावित्री पुजा मत्यप्रदेश के रीवा में पुलिस कर्मे प्रवासियों को भुजन और गमशे देकर बड़ी मदद कर रहे है मुंबई से यूपी जा रहे है प्रवासियों से भरी बस एमपी के सागर में पलट गई घटा में साथ प्रवासी घायल हुए है महराश्ट्र के सिहोर पहुचे इन प्रवासियों को एमपी सरकार ने यूपी भेजने के लिए बस का इंतिजाम किया था सुबह चार बज़े के करीब ये बस सागर के माल थौन के पास पलट गई उत्राखन के कोट द्वार में चलती कार में अरचानक आग लग गई ट्राइवर ने कूद कर मुश्कल से जान बचाई शौट सरकट से आग लगने की आशंका सवारी को पोड़ी छोड़ कर वापस दिल्ली लौट रही थी कार लौकडाउन के बीच 1200 किलोमेटर साइगल चला कर अपने पता को घर पहुचाने वाली जोदी को साइकलिंग फेडरेशन का बुलावा आया है फेडरेशन 13 साल की जोटी को दिली के इंदुरा गांधी स्टेडियम में बेस्ट साइकलिस्ट बनाने के लिए ट्राइल का मौका दे रही है जमु कश्मीर के पुंच में श्रम विभाग ने नर्मान के काम से जुड़े मजदूरों के लिए कोरोना मदद की दूसरी किस्त जारी की है पुंच में 6000 मजदूरों के खाते में मदद की रकम पहुचाई गई है ये वो मजदूर हैं जो की लेबर डिपार्टमन में रजिस्टर्ड हैं इस संकर की घड़ी में मदद की राशी पहुचाने पर मजदूर काफी खुश देखे महराश्ट के नासिक में गाड़ियों के शोरूम खोलने की इजाज़त सरकार ने दे दी है टू वीलर और फोर वीलर गाड़ियों के शोरूम खोलने से लोगों में खुशी है शोरूम में पहुचकर गाड़ी खरीदने के बारे में जानकारी लोग ले रहे हैं लंबे समय बाद ग्रहकों के आने से शोरूम मालिकों ने भी रहत की सास्ती है बिहार के कैमूर में बोधे पार्टी में फाइरिंग के वाइरोल वीडियो पर पोलिस ने कारेवाई की फाइरिंग करते दिख रहे दोनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है फाइरिंग वाली लाइसेंसी बंदूग भी जब्त कर ली गई है लॉक्डाउन के बीच लखनों के अजीज नगर में एक स्वास्त कर्मी के घर में ही लूट हो गई दो बदमाशों ने एक मकान को निशाना बनाया और घर में मौजूद दो बच्चों को बंदक बना कर करीब 40 लाग रुपे लूट लिये स्वास्त कर्मी ड्यूटी पर था जबकि पत्नी ड्यूटी पालग गई भी थी दिली के कीरती नगर में चूना भट्टी के पास जुग्यों में भीशन आग से सौ जुग्या जलकर राख हो गई हाथसे में किसी के घायल या हताहत होने की कोई खबर नहीं है मौके पर पहुँचे 29 फायर ब्रिगेट की गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया आग लगने की वज़े से लेंडर फटना बटाया जा रहा है जाकन के रजरप्पा के सितपीट माचिन मस्तिका मंदर में हवन और जब कायोजन किया जा रहा है ये हवन कोरोनमा हमारी से बचने के लिए किया गया हवन के दौरान मंदर के पुजारी ने सामाजिक दूरी का पालंद किया पज़ाग की जालंधर में सिर्फ 6 बारातियों के साथ शादी करने पहुचा दूलहा जब अपनी दुलहन को बुलेट पर लेकर लोठा तो रास्ते में जालंधर की पुलिस टीम ने उसे रोक कर खेक कट पाया लोगडाउन में बहुत सामाने अंदाज में शादी करने पर इस जोड़े का पुलिस ने ठन्यवाद भी किया पटना में बिली से आए कुछ मजदूर सड़क के नारे रोते दिखे इनका कहना है कि ये भूखे हैं और पैदल और अंगाबाद जाना चाहते हैं लेकिन पुलिस कोई मदद नहीं कर रही दिली में लॉकडाउन के दारान बसों को मिली छूट और कई दफ्तरों के खुल जाने से अभी से लगने लगा जाम कोरोना काल में आईटियों के पास भारी जाम की तस्वीरे दिली यूपी सीमा पर वहनों की चेकिंग से बढ़ी भीर कालंदी कुण जुलाके में लगा भारी चाम श्वीनगा में लॉकडाउन जारी है सिर्फ लाल चौक और कुछ लाकों में इद के लिए थोड़ी रहत बाकी लाकों में बिना पास के आना जाना मना गूगल और आपल ने कुरोना के लिए अलर्ट देने वाला आप तयार किया इस तक्नीक से तयार आप कुरोना संक्रमत के संपर्क में आने से पहले से इसे इस्तमाल करने वालों को सतर्थ करेगा मशूर फिल्म प्रेडियूसर बोनी कपूर और उनकी दो बेटिया खुशी और जानवी कपूर का कोरोना टेस्ट नेगेटिव आया है बोनी कपूर के घर काम करने वाले चरंच साहू के संक्रमत होने के बाद घर के सभी लोगों का कोरोना टेस्ट करवाया गया चर्चित टीवी धारावाहिक महाभारत में देवराज इंद्रो का करदार निभाने वाले अभिनेता सतीश कॉल ने मदद की गुहार लगाई है सतीश कॉल ने कहा है कि लोगडाउं की कारण पैसों की कमी हो गई है घर के किराये और दवाईयों के लिए पैसे की जवरत है मशूर लेखा को और वोईस ओवर आर्टिस्ट आशीश रोय अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर पहुँच के हैं आशीश मुंबाई के कृटी केर अस्पताल में भरती थे लेकिन पैसों की कमी के कारण इलाज में परिशानी हो रही थी ABP News की मदद से उन्होंने मदद की गुहार लगाई थी जिसके बाद वोलेवुट की कई सितारों ने आशीश को 4 लाग रुपे की आर्थिक मदद की झाल energा था जिसके ऊड़काई एल-भर है मuni की आर में पा παई की जिसके बाद है कि बाद हे लिए की आर में जिसके एंगτανदावश्ट की मोंद्ैक